दुनिया के साथ ऐसे चैलेंजिंग रोड्स जहां गाड़ी चलाना जानलेवा हो सकता है। इन रोड्स पर सफर करने वाले कई लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। नंबर सात, नॉर्थ यंगास रोड, बोलिविया। इस रोड को डेथ रोड के नाम से भी जाना जाता है। इस रोड की टोटल लेंथ 78 किलोमीटर के करीब है। यह रोड बहुत ज्यादा संकरी और घुमावदार है। यहाँ पर रोड की दोनों तरफ खाई है। इस रास्ते पर बहुत ज्यादा फॉग होता है और जोरदार बारिश भी होती रहती है, जिस वजह से रास्ता देख पाना बहुत मुश्किल हो जाता है और इस वजह से यहाँ गाड़ी चलाना और भी ज्यादा चैलेंजिंग हो जाता है। इस वजह से नॉर्थ यंगास रोड को डेथ रोड दुनिया के सबसे खतरनाक रोड्स में से एक माना जाता है। यहाँ सालाना 200 से 300 लोगों की दुर्घटना से मौत होती है। नंबर छः, एटलांटिक ओशन रोड, नॉर्वे। यह रोड लगभग 8 किलोमीटर लंबी है, जो नॉर्वे और एवरोया आइलैंड को जोड़ती है। यह रोड छोटे-छोटे आइलैंड की श्रृंखला पर बनाई गई है। यह रोड खासकर यहाँ के अद्भुत सीनरी के लिए फेमस है। इस रोड पर समंदर की लहरें टकराती रहती है। यह देखने के लिए कई टूरिस्ट्स आते रहते हैं। ये लोगों के लिए एक पॉपुलर टूरिस्ट प्लेस है। ये रोड दुनिया के सबसे सुंदर रोड्स में से एक माना जाता है, लेकिन यहाँ गाड़ी चलाना बहुत मुश्किल होता है। इस रोड पर गाड़ी चलाना नौसिखियों के बस की बात नहीं है। नंबर पाँच, काराकोरम हाईवे, पाकिस्तान चाइना। यह हाईवे 1300 किलोमीटर लंबा है, जो पाकिस्तान और चीन को जोड़ता है। यह रास्ता दुनिया में सबसे ज्यादा ऊंचाई पर बनाए गए पक्के रास्तों में से एक है। इसी के साथ यह दुनिया के सबसे खतरनाक रोड्स में से भी एक है। यह इंसानी बस्तियों से काफी दूर है और यहाँ का बदलता हुआ वातावरण इसे बहुत खतरनाक बना देता है। यहाँ के रास्ते काफी संकरे और घुमावदार हैं, जो इसे और भी ज्यादा खतरनाक बना देते हैं। यह हाईवे दुनिया के सबसे खतरनाक माउंटेन रेंजेस हिमालय और काराकोरम से होकर जाता है। यह हाईवे ग्लेशियर्स की सीरीज से भी होकर गुजरता है। इस खराब वातावरण की वजह से इसे बार-बार रिपेयरिंग की जरूरत पड़ती है। ऐसे खतरनाक वातावरण की वजह से इस रोड पर बहुत सारे एक्सीडेंट्स होते रहते हैं, जिसमें लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ती है।
नंबर चार, डाल्टन हाईवे अलास्का। यह हाईवे यूनाइटेड स्टेट्स में इंसानी बस्ती से काफ़ी दूर है। यहाँ का वातावरण बहुत ज़्यादा खराब रहता है। यह 650 किलोमीटर लंबा रोड है, जो फेयरबैंक्स, अलास्का और प्रिधोए बे को जोड़ता है। इस हाईवे पर केवल फोर व्हील ड्राइव गाड़ियाँ ही अलाउड है। कभी कभी बहुत ज़्यादा खतरनाक वेदर कंडीशंस की वजह से इस रोड को बंद कर दिया जाता है। लेकिन ये खुला होता है, तब भी यहाँ गाड़ी चलाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। और इस हाईवे पर कुछ भी होने की संभवता हो सकती है, जिस वजह से यहाँ पूरी तैयारी के साथ जाना पड़ता है। नंबर तीन, कर्नल डी ला मडोन, फ्रांस। यह फ्रेंच एल्प्स से जाने वाला पहाड़ी रास्ता है। यहाँ के खतरनाक चढ़ाई की वजह से कई साइकिलिस्ट के लिए यह ट्रेनिंग ग्राउंड के रूप में काम करता है। लेकिन इसी के साथ यहाँ गाड़ी चलाना भी बहुत चैलेंजिंग होता है। और खराब वेदर कंडीशंस में यह और भी ज़्यादा खतरनाक हो जाता है। नंबर दो, जोजिला पास, भारत। यह हिमालय पर्वत श्रृंखला में बसा हुआ दुनिया में सबसे ऊंचाई पर स्थित रोडास में से एक है, जो जम्मू कश्मीर और लद्दाख इन राज्यों को आपस में जोड़ता है। जोजिला पास की ऊंचाई 11,500 फीट है। सर्दियों में बर्फबारी की वजह से यह रास्ता बंद होता है। यह लद्दाख और बाकी भारत को जोड़ने वाला केवल एक ही रास्ता है। नंबर एक, Guoliang tunnel road, China. यह एक एक डॉट नौ किलोमीटर लंबी टनल है, जो कि पर्वतों को तराश के बनाई गई है। यह टनल 18 फुट चौड़ी और 12 फुट ऊंची है। इस टनल को यहाँ रहने वाले गांव के लोगों ने किसी भी मॉडर्न मशीनरी का इस्तेमाल किए बिना लगभग 50 साल पहले बनाया है, जिससे वह और उनका गांव बाकी देश से जुड़ सके। अब यह चीन का एक पॉपुलर टूरिस्ट प्लेस बन गया है। यहाँ गाड़ी चलाते वक्त ड्राइवर्स को बहुत ज़्यादा सतर्क रहना पड़ता है। यह सब रास्ते अपने आप में ही बहुत चैलेंजिंग और खतरनाक है। जहाँ का निसर्ग सौंदर्य दिल लुभाने वाला है। अगर आप इन रोड्स पर रोमांचक सफर करेंगे तो आप यहाँ के निसर्ग सौंदर्य से मोहित हो जाएंगे और आपको निसर्ग की ताकत का भी अंदाजा होगा।